दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। इस वक्त की एक बहुत बड़ी अपडेट आ रही है अग्निपथ आर्मी भर्ती पर। दरअसल दोस्तों यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने आपके लिए एक बार फिर से मोर्चा खोल दिया है। कहने का मतलब है कि बड़े बेबाक अंदाज में फिर से आवाज़ें उठाई है। कहाँ उठाई है? दरअसल कल से ही 19 सितंबर से ही पाँच दिनों के लिए मानसून सत्र यूपी विधानसभा में स्टार्ट हुआ है। अब विपक्ष में है, सवाल तो जरूर सरकार से करनी ही पड़ेगी, तो आप लोगों के हित में आपके ही सवाल को इन्होंने बहुत ही बेबाक अंदाज में दोस्तों उठाया है। पाँच दिनों तक आपकी ये चलेगी विधानसभा में मानसून सत्र। यहाँ पर सबसे पहले समझिए दोस्तों, सदन नहीं पहुंच सके अखिलेश, बेरोजगारी से लेकर अग्निवीर तक सपा ने बीजेपी सरकार पर बोला करारा हमला। दरअसल दोस्तों पहले दिन सदन में पहुंचना चाहते थे अखिलेश यादव पैदल यात्रा करके, जिससे सरकार पर ज़्यादा से ज़्यादा इफेक्ट पड़े, लेकिन उनको रोक दिया गया। ऐसा कहकर यहाँ पर आप लोग समझिएगा, बताया गया है अखिलेश यादव ने आज, कहने का मतलब है 19 तारीख का ही ये अपडेट है दोस्तों। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कल का ही अपने विधायकों के साथ विधानसभा तक कूच करने का प्रयास किया। पूरे जोर शोर से अपने विधायकों के साथ पैदल ही विधानसभा की ओर निकल पड़े। हालांकि प्रशासन ने उनको रास्ते में ही रोक दिया। तमाम कोशिशों के बाद भी अखिलेश यादव को आगे दोस्तों जाना पड़ा। इसकी एविडेंस के लिए स्क्रीन पर आप लोग देख सकते हो, इनके द्वारा एक ट्वीट करके कल ही दोस्तों 12 घंटे पहले आई हुई है इंफॉर्मेशन, इसे बिल्कुल भी फेक ना समझिएगा। तो मजे की बात यह है कि ओवरऑल बाद में कल विधानसभा अध्यक्ष को अपनी ज्ञापन सौंप दिया, यानी कहने का मतलब है पाँच दिवसीय मानसून सत्र शुरू हुआ है दोस्तों। पाँच दिनों तक कंटिन्यू इसी तरीके से चलते रहेंगे तो कहीं ना कहीं आप लोगों की बातें भी विपक्ष उठाता रहेगा, क्योंकि विपक्ष का काम जनता की बातों को सरकार तक बेबाक अंदाज में जब भी मानसून सत्र वगैरह चले तो उठाई जाए। ऐसा कयास लगाया जा रहा है कि आप लोगों के पुराने भर्ती पर सरकार विचार जल्द ही कर सकती है। जिस तरीके से नेपाल ने भी अभी हाल फिलहाल में कल ही हमने आप सभी को अपडेट दिखाया था कि साधा है निशाना, कहा है कि पुराने भर्ती को पहले कंप्लीट कराई जाए, फिर उसके बाद आप लोगों की नई भर्ती पर विचार किया जाएगा। दोस्तों यहाँ पर आप लोग इसके अलावा देखिए, अग्निवीरों की भर्ती में पुलिस प्रशासन की अग्नि परीक्षा यहाँ पर बताया गया है, इन जिलों में युवा होंगे शामिल। अगर दोस्तों आप आगामी किसी भी भर्ती में शामिल होने वाले हो अग्निपथ की, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इन जिलों की इन दिनों होने वाले हैं रैली। आप लोगों को पूरा डिटेल में यहाँ पर बताया गया है। कुछ भी आप लोगों के हित में सवाल उठते हैं या फिर आप लोगों की भर्ती प्रक्रिया जो चल रही है उसके बारे में अपडेट आते हैं, डेफिनेटली आप लोगों तक इन्फॉर्म कर दिया जाता है। तो चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर।